हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूटूब पर लिम्ब्राय जंती सब्सक्राइब करें मेंबर नूर पर हिंदोस्तान का वो फिम्दी तिल लहजा जिनको दुनिया शेहनशाह तरणुम मालिक आ तरणुम बादिशाह तरणुम शारे उनके हिंदोस्तान जनावे STAR जम्जमों कौसर जब्दीश पुर के नाम से जानते हैं वो मिम्मर नूर पर तश्रीफ पर्मा है इंशाओ लाँ उन से नात और मनकबत के अशार हमे और आप को समाद करना है उन्ही के अलावा आप अपने माते की निगावों से खारी ताहित साथ का भी कलाम सुनेंगे वही पर खतीब इहले सुनत तर्जमानी मसलकी आला हदरत हदरत अलामा कारी शपीगुला चतुर बेदी नैपाली के नाम से जानते हैं उनकी जामे और माने तक्रीर हमें और आप को समाद करनी है वही पर खतीब अलहिन हदरत अलामा कारी खुभुलामीन जबलपुरी उनका भी नूरानी इर्फानी खताब हमें और आप को समाद करना है बहुत अच्छे अशार मेरे भाई कारी मेरा सामने पड़े दिल खुश हो गया मैं चाहता हूँ कुछ अच्छे शेर मैं भी चार मिस्री की शकल में पहुँचा दूँ अगर आपको समझ में आए तो जरूर सुभाने लग कहिएगा कि अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं भारी ताहिर अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं वो शक्स बेवकूफ है कुछ जानता नहीं अच्छे देखें अल्लाह के रसूल को जो मानता नहीं वो शक्स बेवकूफ है कुछ जानता नहीं तुम हान उसका देखना मैदान हच्छ में आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं आका कहेंगे मैं इसे पहचानता नहीं और वर्प को छोड़िये पत्थर पर फिसल जाएगा उसके चेहरे का हर रंग बदल जाएगा जिसको सरकारे दो आलम से अदावत है मियान पाउं शबनम पे भी रखेगा तो जन जाएगा पाउं शबनम पे भी रखेगा तो जन जाएगा हदरात बहुत देर हो गई और मैं चाहता हूँ कि आपकी समातों के हवाले बहुत जल से जल खुतबा और शोरा को पेश कर दूँ मगर मन करता है कि कुछ शेर हैं उनको सुने और इतने अच्छे शेर हैं जुनको सुनने के बाद हर शक्स उभान अल्ला कहेगा मैं शहरे तैबा की सील लूँगा कभी इधर से कभी उधर से अब ज़रा मुहबबत से कह दें यार्शुलिल्दा मैं शहरे तैबा की सील लूँगा कभी इधर से, कभी उधर से, कभी यहां से, कभी वहां से तमाशा इतना तो कर गुजरना, नभी का दीवाना हो के मरना के लोग देखे तेरा जनाजा, कभी इधर से, कभी उधर से, कभी यहां से, कभी वहां से तमाशा इतना तो कर गुजरना नभी का दीवा न हो के मरना के लोग देखे तेरा जनादा कभी इधर से, कभी उधर से करन का मशूर है ये किस्सा नभी का आशिक एक ऐसा गुद्रा के जिसने अपने दाटों को तोड़ा कभी इधर से, कभी उधर से कभी यहां से, कभी वहां से, कभी तो गौसल बरा के घर से, कभी तो खाजा पिया के घर से, कभी तो खाजा पिया के घर से, निकल ही जाता है काम अपना, कभी इधर से, कभी यहां से, कभी वहां से, कभी तो गौसल बरा के घर से कभी तो खाजा पिया के दर से निकल ही जाता है काम अपना कभी इधर से कभी उधर से कभी यहां से कभी वहां से कुछ लोग बड़ी खामोशी के साथ सुन रहे हैं पता नहीं उनको किस बात की टेंशन है मैं खुछ चक्क्र में हूँ पता नहीं मैं इंगलिश में शायरी तो नहीं पढ़ रहा हूँ जो अपनी समझ में नहीं आती हो तो एक कम से कम बोलते रहें तो महसूसों के बाके ही आप समझ पा रहे हैं आईए अबराद अम्र बिला ताकिर आपकी समातों के हवाले अपनी चमाते कदीम खतीब को पेश करता हूँ जिन से मेरी मुराद खतीब एहले सुन्त, तर्जमानी मसलकी आला हदरत, आगरुव एहले सुन्त, मुजाहिद इसलाम, हदरत अल्लामा, अश्यास स्यद मसूद الحसन, मसूदी, बहराईची से उदारिश करता हूँ वो मैट पर आएं अपनी फ्कीमती खताब से हम तमाम समयीं के कल्गों जिदर को मिल्दा फर्माएं, आईए हदरत कैसे बाल करें, नारे तबीर, नारे रिसालत, फैजान गोस आजम, फैजान गरीब नमान, मसलक आला हदरत, सुल्तान अलहिंड कॉन फ्रेंस, इश्क महब्बत, इश्क महब् अल्हम्द लिल्लह, अल्हम्द लिल्लह, कफा वसलाम अला अईबादे लदीन, इस्तफाम अमाबाद, वोथ ब लएमिन शैफ़ान अर्रजीम, इसमिल्ह रहम्लीर रही त। अला इन्ना उलिया उल्लाहि लाकोफन अलीहिपं उला हम िहसनूर। सदद्वाल्राइ लगना रसूल नभी उलकरीम वनहर्न आॉलाज़क आल मिन श्याहिदिन उल्शाकिदीन वल्हमदु लिल्लाहि रब आलमे बलगल अल्या हिकमाल ही कशाफ़ दुजाब जमाले ली है सुनत जम्यों खिसाले ही सल्दूर अले ही वा आले ही चाहि घजनी मददे सज्जदों सुल्टा मददे पीर पहलं मददे घादिये दौरा मददे आंदाम बदरत लखते दिले हनफिया कुन करम बहरे खुदा आली से यस्दा मददे घादियमन नारे ल्लाहु अक्बर मीदनम दम्दा घादिये हजरते महभूब दावर मीदनम जो शैतिरी निगास दे गुदरे दरूद पड़ अर्जुद वकुल एहम जहरी अनवारी मुस्तफा जूम के पढ़ें बावाजे बलंग अल्लाहुम्स अल्या सेद लाव मौलाना मुहम्मद इन वाला आले सेदना वा मौलाना मौहम्मद इन बारी को सल्लिम सलातुम सल्हाम अले के या अभीब लला सल्हाल एक बरोरी आलाब समात करें जो खबातीनि इसलाब इस सैट में बैठी है उस्पर्दे के ठीक प्रदे के टीक पीशे तार पड़े हैं मेरी जुदारी समयाज़ से है जब बिल्कुन नहीं जाए और गुए जासा नजरा आए उससे मना कर देए तुम्दे बाग बढ़ें आप अब तक आप अब तक आप अब अज्राइब बड़ी दिल जमय के साथ बैठे हैं पीरे तरीकत मौलाना जफरुलहसन साहब अबासी आश्मी तामाजिल्लहुलालिया ने बहुत पहले मुझसे बताया है यहां के सामयین बहुत अच्छे हैं माशालला सुबू सादिक तक कोई उठके जाता ही नहीं माशालला बहुत अच्छी बहुत अच्छा अंदाज है आफ अज्राइब के समाद का और नाजिम साथ किबला अगर ऐसे ही नाजिम रहें जल्सों में बाकिए तो हर जल्सा कामयाब होगा और शायद पूरी ओम कामयाब हो जाएगी चुके नाजिम एहल सुन्नत मौलाना हसान रजा साहब बरेलवी जतने अच्छे नाजिम हैं उससे कहीं अच्छे फलूस के भी ताज़दार है जरा प्यार से मौल दें सुभान अल्ला हजरात ये जल्सा सुल्तान अलहिंद के नाम का है चिरागे चिस्त शेह अलिया गरीब नवास आप सब मिलके बोलेंगे बोलिए प्यार से चिरागे चिस्त शेह अलिया गरीब नवास मेरे हुदूर मेरे बेशवा गरीब नवास निगाहें अहले मुहबत वहां कहां पहुँचाएं के है बलंद मकाम आपका गरीब नवाद वो देहली पाग पतन कलियर और महर उली कहां कहां हुए जल्वा नुमा गरीब नवाद कहां कहां हुए जल्वा नुमा गरीब नवाद वो देहली पाग पतन कलियर और महर उली कहां कहां हुए जल्वा नुमा गरीब नवाज यार नाम इनका देखो कितना प्यारा है गरीब नवाज कहीं बंदा नवाज कहीं आलम नवाज कहीं आलम पना कहीं कोई पना कहीं कोई नवाज यहां गरीब नवाज गरीब नवाज गरीब नमाज किसे कहते है गरीब नमाज पुरान मुकदसा से पूछो लब कदीर फरमाता है अला खबरदार रब शतर्क करता है होश्यार करता है आगाह करता है इन्ना शक्त मत करना सुवाल होता कि पर जवाद मिलता अली के घर पर त्यार से बोल दो सुवानल्ला अला खबरदार इन्ना शक्की गुंजाइश नहीं क्यों आउलिया अल्ला ही इन्में आउलिया पैदा होंगे ला खव्फ जो निडर होंगे अलेहिम वलाहुम यह जलूल ना खो जाने का घम और ना आने की फिक्र हाजी ने घरामी वगार मौैङ धीद इनका नाम हसन है नाम क्या है हसन न्की विलादत संजर機 विज्रि पांच सो सैंथिस में मौैने मिलत की विलादत संजर की होती है उसके ऐद हदर्टे शेख उसमान हालूनी से मुलाताच होती है ऊसमाने हारूनी ने नजलों से नजले मिलाई क्या दिया क्या लिया और फिर हिंदो enmी रुटान की जानी बर्माना हो गए मदिने के ताजडार के हुक्न की तामिल बजाई हिंदो स्टान मं तशेरीफ लाए मौहिनु दीन आ गए हंदो स्टान में आजरीने गिरामी वेकार मोहिनुत दीन का हिंदुस्तान में आना था कि मैंने देखा कोई कुटूब दीन था उसे ताजदारे महलूली बनाया है कोई निजामुत दीन था उसे महबूब इलाही बनाया है कोई महद फरीदु दीन था, उसे ताजदारे पाथ पटन बनाया है कोई अच्छरब जहांगीर था, उसे मक्दूमे कचोचा बनाया है कोई शाय खब्दुर्रह्मान था, उसे मक्दूमे माहिमी बनाया है हदराज कोई कुछ पहले रहा होगा हसान रजा पहले हसान थे लेकिन नाजी में जलसा अताए गरीब नवाज से आए जनाबे वाला अहमद मिया सिर्फ अहमद मिया थे लेकिन अगर कोई हुनर है तो अताए गरीब नवाज है सिर्फ मसूद अलहसन था अगर मोलवी है तो फैज़ाने गरीब नवाद है गरीब नवाद की शक्सियत का नाम है संजर की वादी से शुरू करो और हिंद के वादी तक चले आओ तो सम्खुदा की जहां जहां तो जाओगे कहीं अजरती मिलते हैं तो वो चिष्टी है कहीं वारसी मिलते हैं वो भी चिष्टी है कहीं साबरी मिलते हैं वो भी चिष्टी है यार मिज़ाज बन नहीं पा रहां तरा प्यार से दरूदे बाग पढ़ोना अल्लाहुमा सुनियाला सेदना वा मुलाना मुहम्मद वाला आले सेदना وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ بَارِكُ سَلِّمْ صَلَاةٌ وَسَلَامٌ عَلَيْكَ يَا حَبِیبَ اللَّهِ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم غریب نواز کہتے کسے ہیں جو فطرت کو بدل دے سوچ کو بدل دے زمانے کو بدل دے عقیدت کو بدل دے خیال کو بدل دے اسی شے کا نام غریب نواز ہے اور غریب نواز کی عطا بھی بہت بڑی ہے بہت بڑی ہے بہت بڑی ہے ہم لا وارث نہیں ہیں ہمارے وارث اجمیر کے راجہ ہیں ہم لا وارث نہیں ہیں میں مذہب سے اسلامی ہوں اور میں جناب منصف سے مشرب سے مسعودی ہوں لیکن عقیدت سے رضوی ہوں میں مسلط سے میں رضوی ہوں یاد رکھو وعدی رضا کی گوہ حمالہ رضا کا ہے جس سمد دیکھئے وہ علاقہ رضا کا ہے جس سمد دیکھئے وہ علاقہ رضا کا ہے حضراتِ محترم معلوم ہے تمہیں میں دیارِ غریب نواز میں گیا تھا تو میں نے ایک شیر چوکھٹ کو چوم کر اور ہمارے پیچھے چند حضرات تھے جو منکرِ غریب نواز تھے انہیں سنا کر میں نے چند شیر کہتے آدھا نہ کریں شر کہ ہم اولادِ علی ہیں چھیڑو گے تو شبیر کے بابا کو بلا دیں گے ہم ظلم کے دشمن ہیں ظالم سے نہیں ڈرتے بولو گے تو غازی کی تلوار اٹھا لیں گے بولو گے تو غازی کی تلوار اٹھا لیں گے بولو گے تو غازی کی تلوار اٹھا لیں گے ہمیں غریب نواز کے دروار میں گیا غریب آئے ہیں در پر تیرے غریب نواز کرو غریب نوازی میرے غریب نواز تمہارے در کی کرامت کو بارہاں دیکھی غریب آئے اور بن گئے غریب نواز اب ایک شیر ایسا ہے جو چھپنے والا ہے لیکن محبت میں چھپے گا بول دونا سبحان اللہ وہ یہ ہے جو اس فقیر نے کہا تھا نہیں سنو گے تو غازی نیاں سے کہہ دیں گے نہیں سنو گے تو غازی نیاں سے کہہ دیں گے کسی غریب کی سنتے نہیں غریب نواز کسی غریب کی سنتے نہیں غریب نواز اے میرے آقا تمہیں غریب پڑا تم بڑے غریب نواز بڑے کرو غریب نوازی میرے غریب نواز حضرات محترم غریب نواز نے صرف عجمیر نہیں بدلا غریب نواز نے سارے ہندوستان کو دبتیل کر دیا ساری انڈیا کو چنج کر دیا جب یہ ہندوستان کی دھرتی پر ایک شہر عجمیر جنگل تھا یار جنگل جب عجمیر میں انہوں نے قدم رکھا تو ایک بہت بڑا گیٹ تھا کیا تھا بہت بڑا گیٹ تھا اسی گیٹ پر پہنچے غریب نواز نے فوراں مسلح بچھا دیئے دو چار سپاہی لگے تھے غریب نواز نے فوراں اللہ اکبر اللہ اکبر فوراں پرتلی راج کے سباہی ہے بابا اے بابا بابا کہ بولو کہاں واپس چلے جائیے کہاں سے آتے سنجر سے کس نے بے جا مصطفیٰ نے کس نے مجھا بلایا مسعود غازی نے کس کام سے آئے ہو مذہب اسلام کے کام سے آیا ہوں بابا واپس چلے جاؤ باغل ہو گیا کیا آیا ہوں تو جانے کے لیے تم سب کو واپس لانے کے لیے واپس جا نہیں سکتا تباہیوں نے کہا بابا چلے جاؤ بابا نے کہا بیٹو بیٹ گئے پرتلی راج چوان کو خبر گئی کہ مسلمان آ گیا اجمیر کی بادی میں دوسرا آ گیا آنے والا دوسرا سپاہی آیا بابا چلے جاؤ تم بھی بیٹو وہ بھی بیٹ گیا آخر میں خود جنابے والا پرتلی راج آیا اس نے کہا کہ باما واپس چلے جاؤ یہاں مسلمان نہیں ہیں کہا نہیں نہیں میں جانے نہیں آیا ہوں پرتلی راج چوان نے کہا مجھے لگتا ہے کہ آپ اسی سے جائیں گے جو آپ کے لائن کا ہوگا آپ کے جیسا جانکار ہوگا مہینک دین نے کہا کہ اگر ہے ایسا تو اسے بھلا دیجئے کہاں بلکل بھلا دیتا ہوں گا بیٹھو تو پہلے پرتلی راج چوان بیٹھ گیا چند منٹ بیٹھا رہا گریب نواز سے پرتلی راج چوان نے کہا بابا آپ ہم لوگ جائیں گریب نواز نے کہا آپ لوگ جائیے نہ پگڑ کے کس نے رکھا ہے راجہ پرتلی راج نے کہا کہ مہراج زمین تو چھوڑنے کا نام نہیں لیتی گریب نواز نے کہا نادان حکومت تیری ہے راج تیرا ہے ریاست تیری ہے عجمیر تیرا ہے ڈلی تیرا ہے مہرونی تیرا ہے جنابے والا اتر پردیش تیرا ہے مدھ پردیش تیرا ہے بنگال تیرا ہے پیہار تیرا ہے جار کھنڈ تیرا ہے حکومت تیری ہے تو زمین کیوں نہیں چھوڑتی پرتلی راج نے کہا مہاراج چھوڑ دیجئے مہین الدین نے کہا دیکھا تم نے ارے تیری حکومت بظاہی رہے اور میری حکومت باطن میں ہے میں وص مصطفہ کا نوازہ ہوں جس کی حکومت ہوا پر بھی ہے شزا پر بھی ہے کمین پر بھی ہے آسمان پر بھی ہے انس پر بھی ہے جن پر بھی ہے چرند پر بھی ہے پرند پر بھی ہے جس کی حکومت ساری کائنات پر ہے اسی کے بیٹے کا نام مہین الدین ہے مردمی راج اگر میں آیا ہوں تو واپس جانے کو نہیں کہا بابا چھلے جاؤ نہیں جاؤں گا تو جاؤ چھوڑ دیا بریقنا بات نہیں لیکن بابا بلاتا ہوں بلاؤ بلائیا گیا جوگی جیپال جب جیپال آیا انہیں مہین الدین کو دیکھا بڑی دبلی پتلی سریر تہوند میں پیوند پورتے میں پیوند توپی دو پلے کی بڑی عجیب ہمارے مولانا خسام صاحب کے جیسے جب دیکھا توپی اور لنگی اور پورتا تو جوگی جیپال نے کہا بابا اتنی دبلی پتلی سریر سنگل چھے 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 کے آدمی آپ مجھ سے پنگا لینے آگئے مجھ سے میرے مقابلے میں آگئے مہین الدین نے کہا پاگل ہے ابھی تو خیبر بتا کر کے آیا ہوں ابھی سانس بھی نہیں لیا ابھی بدر فتح کر کے آیا ہوں ابھی سانس بھی نہیں لیا ابھی ہنین فتح کر کے آیا ہوں ابھی سانس بھی نہیں لیا ابھی توپ فتح کر کے آیا ہوں ابھی سانس بھی نہیں لیا ارے میں تو بہتر अच्छे एक जगे में तक्रीर कर रहा था गरीब नवास की अजमत पर कुछ लोगों ने कुछ और लोग भी थे स्टेज के बगल उन्होंने कहा सहाबा पर नहीं बोलते जरा सहाबा पर बोलिए हमने कहा सुनो पागल हो तुम अगर अबू बक्र पर बोलता हूँ तो सिर्फ स का इजहार होगा उमर पर बोलता हूँ सिर्फ अडालत का इजहार होगा उसमान पर बोलता हूँ सिर्फ सखावत का इजहार होगा अरे मौईन الدین उसे कहते है जिसकी सीरत में सिर्दी की सदाकत प्रेवस है उमर की अडालत मौजूद है उसमान की सखावत मौजूद है अली क की शुजान मौजूद है। हुसाइन का सब्र मौजूद है। मतुद गाजी की तबलीग मौजूद है। इसलिए बहे मोर्य democrat करता हूं कि दीडी में शाईन का पिछोना भी आसमान का शाम आना भी है मुईल उत्वीन में नूगाणियत भी है और मोर्य अंतीन में इंसानियत त्यार कि अलएं इसalfय कर भिछोना भी है आसमान का शाम आना भी है बाबा चले जाओ, नहीं जाओंगा जी, चले जाओ, नहीं जाओंगा, चले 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 जाओं तो जिसे मैने चना दिया रोक नहीं सकता और जिसे मैने रोक दिया वो अभी चन दिया बम offenses बाथ eszवाए बादक बेश हो अबना यहाए बादक दिखाद हूँ नहीं नहीं थेका दिखादो पाशादी घैक बड़ा भीचे थे पुदिखे गरीब नमाज लाए बाडी अनार की और गिठली याम की मौलाना हसान साहथ से अगर हम कह दें कि चाइना की मॉबाइल है लोकिया की मशीन है तो मौलाना हसान कहेंगे वसूरी इया अर्टर हो गाई अरे चाइना की बॉड़ी में नोटिया की मशीन चाइना की बॉड़ी में संसंग की मशीन कभी सचच हो नहीं सकती मुएनु तीन उसी का तो नाम है बॉड़ी कुछ रुकी है लेकिन कल्मा पढ़ा के पात किया जाता है अल्लाव का वली उसी को कहते है जो कचड़े को हीरा बनाता हो वली उसी को कहते हैं जो कासिर को मुमिन बनाता हो वली उसी को कहते हैं तो चाहिल को आलिब बनाता हो वली उसी को कहते हैं जिस रास्ते से जाए जमाना देखा है तो ये कहते कि ये अल्ला हो वाला है ये कोई मुसल्मान है ये कोई कलमा को है अनार में आंकी इठली योगी जैपाल ने गार बाबा का जी कार पेसे की लग करवाई है हमारी क्या हुआ अदेखिए इसा है जिफ इतना बढ़ा दो ये बाग है कहां जहां से आप अनार लेकर आए हो ये बाग है कहां कोई प्रसनल बाग है क्या मैंनुद्दीन ने कहा ये मेरी प्रसनल बाग है मेरे नाना ने लगाया है मेरे डादा ने खाया है ये मेरी प्रसनल बाग है है कहां जन्नत आप अवे प्रिद्वी राच वहां के महल को जन्नत समझता भाँ जन्नत तो उपर है जन्नत बलंद मकाम का नाम है बलंद जगे पर जन्नत है जोगी जैपाल ने बहुत मारा जाएगा ना बाबा जाओंगा बहुत मारा जाएगा नहीं जाएगा बहुत मारा जाएगा बाबा जाओंगा ठजा कुछ दूर गया था गरीब नवाद ने जूतों गरीब नवाद ने कहा मैंने तुझ पर हिसान किया है मैंने तुछ पे हिसान किया है जो भी जेपान ने कहा बाबा जूतों से मारें ये हिसानों की हो ये कुंसी बात है कहा मेरा खांदानी मामूल है कि मैं किसी को फर्दी सबता नहीं किसी पर जुम ढाता नहीं मैंने तुछ पर हैसान किया बड़ी मार से बचने के लिए छोटी मार देके वाबर सुन लिया जोबी जेपाल ने का कुछ नहीं बाबा जाने दी तिया बहुत मारा जाएगा दाई बाई बाई दाई हो जाएगी अच्छा ठीक है जादर नहीं मानता तो पहुच गया जोबी जेपाल पहले आसमान पर अजी बहुत बड़ा गेश बहुत बड़ा ताला जोबी जेपाल इदर देखे वही ताला उनपर नीचे दाई बाई ताला बहुत बड़ा ताला जुबी जेपाल जाके ठका पक खड़ा बाएं दो चार सिपाही जुबी जेपाल खड़ा शिपाहीयों ने पूछा कहा जा रहे हो कहा जन्नात बहा जाओ की कहा ताला खोलो जपाहीयों ने कहा पहले ये बता तुझे भेजा किसने आए तहां मोलित दीन ने एक ने दूसरे को दूसरे ने तीसरे को तीसरे ने चगदे को वापस में मशवरा किया ये हिंडिया का चोड दिखता है जन्नत में चोड़ी करना चाहता है मुवा लो चोरों से बच के रहना चोरों से बच के रहना वहां पर अनार की बात छी यहां तरे एमान की बात अबने एमान की हुषाज़त करना है तो सैजानِ खरीम नमाद की दरूरत है और पसलगे आला हम्दुद। नारे तपीर, नारे मिसालत, पैजान गरीम नमार्ज, मसलगे आला हदुद। हदरते अला सेयन मसूदी, हसन मसूदी, भीष्क महब्द, भीष्क महब्द। अच्छा किता है, भावा बाद मुथरम, यह भी रेपाल गया, सिपाहियों ने मिश्वरा किया, काम चालू कर दिया, गाई, भाई, भाई, भाईद, दार से नीचे आया, गरीम नवास के जब आप और गिरा, वहाद लेकिन अभी भी आपी, आप ही की गल्लती है, कहा क्या, सि और आने आजम भीड़ियन अगर इमाम एप भागशत तो इस गेड़ की चाभी एमाम पागश के हाथ है अधरा अजनाद मंहतरम इस गेड़ की चाभी अली और अली वालों के हांख में अगर वो भैचते तो चाभी लेके भैचतते वो जोगी जैपाल घरीब लबाज़ाफ ने जाबी नहीं त्याया। जर्नत भेश दिया। मौई ने मिलप सर्माते हैं। त्पाकर हो गया है तू। डाद्ध माझ बताये। मौई ने बाख में कहा। जरा ये जवाब दे। तूने ताले को देखा है। गेत को देखा है, सिफायियों को देखा है, जोगी जैपाल ने कहा, मैंने गेत भी देखा है, ताला भी देखा है, सिफायियों को भी देखा है, लअरे रिसालत, मस्लते आला हबरत, सुल्तान रहूल कॉन धर displaced, हबरते अंलामाष रोह आमीन जबलगूरी, सेज्ज जफरुल हसन साहब किभला खान का है आलिया ताजिया भीकि भूर शरीफ बाबा जफर ताजी साही किभला नारे पपीर नारे रिसालत अगराते मुथरम देखा तुमने ताला केतना बड़ा हाँ बाबा देखा तो है ताला तो बहुत बड़ा है कहा पगला चाभी वहुत बड़ी है उठा नहीं पाएगा ताले के मिध्दार चाभी होती है अगर उस घेट का ताला बला है उसमें चाभी बड़ी लगे कि बड़ी वजण चाभी है उठाने पाएगा जोगी जेपाल ने कहा बाबा आप इतने दुबले पतले मैं इतना मोटा ताजा आप इतने छोटे गद के मैं इतना लंबा छोडा केसी बात करते मैं चावी नहीं उठा पाऊंगा कहां बैल गारी पे चावी लती है मोहिने पाक ने कहा वो बैल गारी की चावी नहीं वो किसी साधर की चावी नहीं वो किसी सावारी की चावी नहीं वो चावी वहां रहती है जहां लौस का रखुन हुआ करता है वो चावी वही होती है जहां लौस का रसुल हुआ करता है जोगी जैपाल ने कहा बाबा चाभी दीजिये तमाम बात नहीं, चाभी दीजिये बाबा जन्नत जाओंगा मोईने पाक नेगा अगला नहु उठा पाएगा बढी बजहने उठा लूँगा नही उठा पाएगा साही बता उठा लेगा नहाने में तो सब कूछ छो कदा दिया अबे हम नहाते तो मेल छूटती मेल भो इनु तीन नहला दे तो कीना भुल जाए भो इनु तीन ने जोगी पाल के मेलों को नहीं छुड़ा ला बंके दिल के दर्मागों को खोल दिया तिल की खितियों को खॉल दिया और जोगी जैपाल आकर कदमों में अपने सर को रख दिया मैं समझ गया रिजालत वाले का बेटा है मैं समझ गया नुभूत वाले का बेटा है मैं समझ गया सदाकत वाले का बेटा है मैं समझ गया सखावत वाले का बेटा है तेरा वो घर है जिस घर में काइनास समाई है मैं समझ गया पढ़ादे नाना का कन्मा मुईने पाक ने कहा पढ़ ला इलाहा एल अल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह अच्छा और एक चीज़ जाले पारी ताइस आप कहा है दो वक्षा बन पर दो सेदना वो मुवलाना मुहम्मद रसूल अल्लाह दो वक्षा पारिक पर इसुख भारिकों रसूल भारिकों हजराते मुहतरम आप हजरात को एक मुट्टा देके जाना चाहता हूं बस दो चार मिनट में यह समझ लें और अगर कोई आप से यह सुवाल करें आज मैं आ रहाता तो बच्रावा में एक सिपाही है उन्हों ने पूछा यादो हैं बच्रावा जियारती में रहते हैं उन्हों ने मुझे स्वाल किया बाबा आप ये बढ़ाएए आपका ख्याल आतंकबाद के तालुक से क्या है मैंने कहा ना मैं आतंकबादी हूँ प्शूर्ण बी करते हैं अच्छा बताईए आप का ख्याल क्या है मैंने कहा मैं कल भी आतंगु वाड़ के खिलास हूं है अातंगवाद के खिलाफिव। और आप भी जादते हैं आतंगवाद करता ही कौन है वो आदमी समझ गया यादों जीचे वो उनके समझ में आगया आतंगवाद कौन करता है अब अगर कोई एक है कि मुसल्मान आतंगवादी होता है तो आप फौरण इत्हास उठाने और तारीख हुदाने है आपको होने से पहले घदरते इमाम हुसाइन को मक्के से हिज्रत करके मक्का आने से पहले इमाम हुसाइन के खान दान के लुपने से पहले इसलाम हिंदूस्तान में आ चुगा था तवज्जो तारीख बता रहा हूँ तवज्जो है है तवज्जो प्यासे बोले हाथ उटा के बोले अज़राते मुहतरम जब वो कुछ ना था नभी पाक की दाथ अरब की वादी पर जन्मागर थी आपके हायाते पाक में मजहब इसलाम हिंदुस्तान में आ चुका था अब अगर कोई जमाग दे तो आप बता सकते हैं मेरे आल वक्त हमारा हो चुका ऐसी तभी इंशालला मौका मिला तो देखेंगे उच्छियत का नाम के रसुले हदीश के अलसाद भी है इत्यास के अलसाद भी है उस हस्ती का नाम हाजी रतनलाल जी जिनका आस्तान आलिया पंजाब में मौजूद है बना हुआ है हदराते मौतरा मितना समझ ले कि इसलाम लाने वाला हिंदुस्तान में इसलाम की तबलीग करने वाला हिंदुस्तान में वो एक सहादीय रसूल है, बोलो सुवाल अल्ला, वो ना मक्के का है, ना मदीने का है, ना बसरा का है, ना नेनवा का है, ना कूफे का है, वो आने वाला हिंदुस्तान से जाकर मदीने से इसलाम हिंदुस्तान लेके आया है, जो आज इस्तिलाफ मचाते, उनी के जद्तों ने हमारे चैनल से जुरने के लिए यूटूब पर लिम्ब्रा अजनसी सब्सक्राइब करें